रेडियो प्लेबैक इंडिया के सब ही शुताओं को पिट्सबर्ग से अनुराग शर्मा का प्यार भरा नमस्कार बोलती कहानिया के नए पॉड़कास्ट में आपका स्वागत है आज हम आपके लिए लेकर आए हैं नमिता सचान सुन्दर ही कहानी खिडगी जिसे स्वर्दिया है दीपिका भाटिया ने उन दिनों उदे की पुराने किताबों की दुकान मेरी पसंदीदा जगा हुआ करती थी दुकान भी कहां एक बहुत पुराने बड़े से पेड़ के नीचे बास लगा कर कपड़े तान कर छत और दिवारे बनाई हुई थी बस वही कुछ गड़ियों में लगी, कुछ ठेर में पड़ी रहती थी किताबें उदे ये किताबें रद्धिवालों से खरीदता था स्कूल कॉलेज के पार्थे क्रम की कोई पुस्तक नहीं होती थी वहां हां, इंग्लिश, हिंदी के उपर न्यास, कविता संकलन, आत्मकथा, ललित लेक, गरच की हर विधा की पुस्तकें कौड़ियों के मुल्य में उपलब्द हो जाती थी उसके पास मैं उद्य की नियमित ग्रहक थी, तो हमारी बात चीप भी काफी होती थी और कभी-कभी उसे लगता था कि कोई किताब मुझे पसंद आ सकती है, तो वह उसे बेचने वाले किताबों से अलग करके रख लेता था और मेरे ना खरिदने पर ही उसे बेचने वाले किताबों में मिलाता था एक छोटी सी मचिया भी रहती थी उद्य की दुकान में, जिस पर बैठ कर मैं कई बार बहुत तेर तक किताबों को उलटती पलटती रहती थी और उद्य से बत्याती भी रहती थी पिता की असमय मृत्यू के कारण उदय स्कूली पढ़ाई तो बहुत अधिक नहीं कर पाया था पर किताबों के बीच रहते रहते उसे किताबे पलटने पढ़ने की आदत पढ़ गई थी इसी वजह से उसकी बातों में परिपक्वता समवेधन शीलता आ गई थी उससे बात करना किसी मंचीती किताब में उबचूब होने से कम सुख कर नहीं होता था तो ऐसी ही एक फुरसतिया दुपहरे में मैं मच्या पर जमी हुई किताबों को खंगाल रही थी और उदे से बत्याती भी जा रही थी कि मेरी दृष्टी पीछे की तरफ किताबों से हट कर रखी एक बहुत पुरानी थोड़ी फटी सी डाइरी पर पड़ी उदे वह वहाँ पर क्या है? मैंने डाइरी की ओर उंगली दिखा कर कहा दीदी वह किताब नहीं है हाँ वह तो मुझको भी दिख रहा है पर है क्या? कहां से आई? दीदी दो दिन पहले एक रद्दी वाले से किताबें चाट कर ले रहा था तो अचानक ही यह डाइरी हाथ में आ गई किसी के व्यक्तिगर डाइरी लगती है पता नहीं मुझे क्यूं लगा कि किसी का मन यूँ ठेले में धेले भाव विकने के लिए तो नहीं है और मैंने किताबों के साथ इसे भी खरीद लिया फिर पढ़ी क्या? उधे के चहरे पर एक अजब सा संकूच उतराया जूट नहीं बोलूँगा दीदी थोड़ी सी पढ़ी पर किसी लड़की की डायरी है कैसी तो जिजख होती है पढ़ने में जैसे चोरी कर रहा हूँ मन तो करता है पर पढ़ नहीं पा रहा अचानक से उसके चहरे पर चमक आई दीदी आप तो पढ़ सकती हो आप तो लड़की हो सहेली से बात करने जैसा होगा ना आपके लिए तो अच्छा फिर मैंने मुस्कुरा कर उसे देखा और उसने डायरी उठा कर मेरी ओर बढ़ा दे मेरे भीतर भी उच्छुकता तो ख़दबदाने लगे थी मैंने धीरी से हाथ बढ़ा डायरी पकड़ ली और उसे अपने पैरों पर रख लिया धीरे से डायरी पर हाथ फिराया बहुत धूल से अटी थी दीदी मैंने साफ की है कभी शायद रही होगी चमकीले कत्था ही रंके और सुनहरे अक्षरों से लिखा होगा उस पर कुछ शायद किसी संस्था का नाम और सन पर अब साफ करने के बाद भी धूल के कण चिपक कर बैठे थे कहीं कहीं समय की धूल उसी समय की धूल और सुनहरे लिखे हुए का एहसास कराते इक्का दुखका कण छोटी लकीरें दिख रही थी मैं हाथ फिराती बैठी रही थोड़ी देर उदय एकाद ग्राहक को निप्टा कर मेरी और मुड़ा दिदी इतना आसान नहीं है न हारी कैसा तो मन कर रहा है लग रहा है किसी के घर में सेंध लगाने की तयारी कर रही है हम सच अच्छा दिदी कितनी पुरानी डारी है मुझे लगा उदय ने रास्ता खोल दिया हो जैसे वरना अकेले तो मैं इसे ऐसे ही लिए बैठे रहती शायद पहला पन्ना पलटने की हिम्मत ही नहीं कर पाती मैंने धीरे से कवर खोला तिरपन साल पहले का सन छपा हुआ था पन्ने भुर भुरे से होने की कगार पर थे अच्छा उदय अगर यह डायरी जिस साल की है उसी साल लिखने शुरू की गई होगी और जिसने लिखी है उनकी उम्र उस समय 16-17 भी मान ले तो अगर भी होंगी तो सक्तर के आसपस तो होंगी ही न होंगी? नहीं, पता नहीं उदय भी जैसे मेरी तरह कहीं बहुत दूर बहुत पीछे चला गया हो तो मैं इसे ले जाओं? हाँ, मैं तुम्हें बताती रहूंगी उसने सिर हिला दिया बोला कुछ नहीं कुछ मनेस्तितियां शायद उनके लिए कुछ शब्द ही नहीं बने होते मैंने संभाल कर डायरी पर्स में रखी और खरीदी हुई किताबे लेकर चल पड़ी मन भी थुड़ा भारी हो गया था और कदम भी धीरे धीरे उठ रहे थे कौन होगी वह? क्या उसने कभी सोचा होगा कि उसके मन के खुली किताब एक दिन किसी अंजान अपरिचित लड़की के हाथ होगे? कौन? क्या? कैसे? कब? क्यूं? ना जाने कितने सवाल भीतर ही भीतर गड़ मड़ हो रहे थे और फिर उस रात अपने कमरे के एकांत में मैंने पल्टा डायरी का पहला पन्ना स्याही धूमिल पड़ गई थी पर कितने सुघड अक्षर थे कैसी रही होंगी लिखने वाली? जरूर सुकोमल कमनी रही होगी अगर बहुत जादा नहीं भी पड़ पाई होगी तो भी किताबों की संगत में जरूर रही होगी कभी न कभी सहज और भाव पूर्ण भी प्यक्ति तो ऐसा ही कुछ इंगित करती थी ना तारीखें दर्ज थी ना सन ना बहुत ही नियमित तरीके से लिखी गई थी डायरे शायद इतनी सुविधा समय ही नहीं था लिखने वाली के पास कि अपने हिस्से का इत्ता सा सुक भी वो सलीके से जी ले थी टुकडे टुकडे में जोड कर जो तस्वीरे बनी उससे में यही समझ पाई कि वे एक भरे पूरे घर की सबसे छोटी जवान विधवा बहु थी सारे तिन चकर खिन्नी के तरह घर के काम से उपर नीचे करती और देर रात दुमंजली चट की छोटी से कुठरिया में आ पड़ती चट भी क्या उस चौकड से हिस्से के चारो ओर बहुत उची उची दिवारे थी आसपास के किसी घर का कोई हिस्सा वहां से नजर ही नहीं आता था सिवा कुछ दूरी पर बने सक्रे बहुत उचे घर की एक दिवार के जिसमें जड़ी एक खिड़की कभी खुलती ही नहीं थी और फिर एक दिन जब तो पहर वह चट के उस हिकसे के एक कोने में घुटने में सिर डालके हिलक हिलक कर रो रही थी तो पता नहीं उसे कैसे आभास हुआ कि कोई उसे देख रहा है मूठ आया तो सामने दिवार वाली खिड़की खुली थी और दो आखें लगा तार उसे देख रही थी पता नहीं उसे क्यूं लगा कि ये आखें उसे पहली बार नहीं देख रही है उसने कभी ध्यान नहीं दिया कहां समय ही रहता है उसके आसपास ध्यान देने का अपने हाथ, अपनी आखों तक लेजा आशु पोच लेने का इशारा किया पता नहीं क्या था इस छोटी सी बात में कि उसके होटों पर हलकी सी मुस्कान आ गई और उसने आशु पोच लिये आगे के कुछ पन्नों में कुछ-कुछ पंक्तियां लिखी गई थी और फिर बहुत जोर से आगे पीछे लाइने करके काटे गई थी जैसे होता है न कभी-कभी कि मन में जो कुछ कह रहा होता है वह हम समझ रहे होते हैं पर सुनना बिल्कुल नहीं चाहते कुछ जो उग रहा होता है हलका-हलका उस पर कस कर बुलडोजर चलाने जैसा एक पन्ने पर लिखा था कैसी नीचे तुलसी के घेरे में एक नया नन्धा सा पौधा निकल कर आया था और वह सास से अनुरोध कर छट पर गमले में लगाने को ले आई थी बात धार्मिक मान्यताओं की थी तो सास मना नहीं कर पाई थी और फिर कुछ देर को शाम को भी छट पर जाने का नियम बन गया वह दिया जलाती थी तो दो हाथ उधर भी जोड़ जाते थे रिष्टे भी ना जाने कैसे कैसे जोड़ जाते हैं यही बात हमने कही थी उदे से उस दिन और उसने ललक कर समर्थन किया था सो तो है दीदी अब देखिये ना दीदी जिनकी डायरी है उन्हें तो हम आप बिल्कुल भी नहीं जानते लेकिन उनसे भी तो कैसा रिष्टा जोड़ गया है जब आप डायरी में लिखी उनके थोड़ा सा भी खुश होने की बात बताती है तो उस दिन मन खुश रहता है और उनका दुख सोच कर मन दुखी हो जाता है किताबों की संगत सच आदमी को बहुत समवेदन शील और समझदार बना देती है बाल खुलने के अनुरोध वाली उस खटना मैं उदे से साज़ा नहीं कर पाई थी कुछ संकोच सा हुआ था पर उस दिन मेरे अपने मन में सारे दिन जैसे फुहारे जरती रही थी लिखा था क्या उतनी दूर से मेरे कसे बंधे जूड़े के बावजूद उसको यह आभास हो गया था कि मेरे बाल लंबे खने है पता नहीं पर उस दिन इशारे से बाल खोलने का अनुरोध आया पहले तो मैं समझ ही नहीं पाई और जब समझ में आया तो थोड़ी देर को एक्तम हद प्रत्सी हो गई मना किया मैंने सिरहिला कर कई बार पर अनुरोध आगरह जिद मनुहार का सिलजिला जारी रहा कभी कभी मुझे अजरज भी होता था कि इतनी दूर से वो अपने हर मनो भाव को केवल इशारों से कैसे व्यक्त कर लेता है या फिर यह मेरे ही मन की कलाकारी है पता नहीं पर उस दिन सब लोग काउं गए थे परिवार की किसी शादी में तो मेरे पास समय था बहुत मैंने बाल धोए भी थे पर आदितन कस कर जूड़ा बांधा था चट पर गई यूं तो अमूमन उस समय खिड़की खुलती नहीं थी पर उस दिन खुली थी उसने फिर अपना अनुरोद दोराया उसे पता नहीं था उसका वह अनुरोद मेरे भीतर कितना दर्द जगाता था आकाश को भी मेरे खुले बाल कितने पसंद थे भी जब सामने होते थे तो मेरे बाल बंधे रही नहीं पाते थे मेरे खुले बालों में चहरा छुपाना जूर की सांस ले गुन गुनाना आकाश के प्रिये शगल थे आकाश के ना रहने पर अम्मा जी ने कितने ताने दिये थे कि सधवा औरतों का खुले बाल खुमना कितना बड़ा अप्शगुन होता है यही सब हरकतें डस गई उनके लड़के को और भी ना जाने कितना और क्या-क्या वो तो आकाश के आकरी शब्द थे और वह भी उन्होंने अपनी अम्मा से ही सब के सामने कहे थे कि अगर मेरे बालों को कुछ नुकसान पहुचाया गया तो उनकी आत्मा को कभी शान्ती नहीं मिलेगी बड़बडाती रही थी अम्मा बहुत दिन कि पता नहीं यह लड़का कैसे मन पढ़ लेता था जा रहा था पर चिंता थी बालों की जैसे उनहीं में जान बसती हो पर इन सब के बावजूद उन्होंने मेरे बालों के बारे में उस दिन के बाद कुछ नहीं कहा था आखिर मा है न, जाते हुए बेटे के शब्द तो सुनी रातों में उनके कानों में भी गुंजते होंगे बल्कि कभी कभी मुझे लगता है कि मेरे पीट, मेरे बालों पर उनकी नजर काफी देर तक ठहर कर रह जाती है अब क्या अपने बेटे के होने को महसूस करने का उनका तरेका है कभी कभी मुझे लगता है कि दुख उनके भीतर भी कहीं बहुत गहरे ठहरा हुआ है और बेटों और उनके बच्चों से भरे पुरे परिवार में वे अपने सबसे लाडले छूटे बेटे के जाने के दुख को खुल कर व्यक्त भी तो नहीं कर सकती थी न, बात बेबात पर अरे लो, कहां भटक गई मैं, ऐसा ही होता है मेरे साथ, इस मन का भी न, कहां से शुरू होता है, कहां दोड़ जाता है हां तो, फिर बाल खुलने का अनुरोद किया उसने मैंने नजर उठा कर आस्मान की ओर देखा, खूब चटक नीला आस्मान और मेरी चटपर टिका बादल का एक टुकड़ा मुझे लगा जैसे वह टुकड़ा मेरे लिए ही रुका है महां मैंने कहा उस बादल से, खोल लो क्या, जैसे कि आस्मान की सीने में वह मेरा आकाश हो और लो, धीरे से उस बादल में एक फांक सी हो गई, बिलकुल मुस्कुराते चहरे से जैसे आकाश ने ही किलग कर हामी भर दी हो मैंने धीरे से खोल दिया अपना जूड़ा, और सिर खुमा कर देखा खिड़की की और सच कहूं, उस चहरे पर आकाश का चहरा जैसे गडमड होने लगा था फिर धीरे धीरे वही चहरा अपनी पूरी सौमयता और गामभेर्य के साथ स्थिर हो गया था और मेरे भीतर भी हमेशा के लिए स्थिर हो गया, एक टुकड़ा सुक। यह उस डाइरी का सबसे लंबा व्रितान था, शायद वह उस दिन सच में फुर्सत में थी घटना क्रम जैसा तो कुछ नहीं था उस डाइरी में, पर हाँ, फुटकर वाग के थे, खुशी जलकाते एक पन्ने में था, आजकल मेरी चट की धूप में चमक बढ़ गई है, मुझे लगा था लिखते समय भज जरूर हलका हलका मुस्कुरा रही होगी, या फिर हो सकता है कुछ गुन-गुना भी रही हो हाँ, एक पन्ना और था, चांद की रोशनाई में कलम डुबू कर लिखा गया सरदियों के महीने की पूरी चांद वाली रात थी, और उधर खिड की बंध ही नहीं हो रही थी इधर से ये अनुरूद कर रही थी, खिड की बंध कर लेने का, पर उधर तो जैसे ना सुनने की कसम खाई हो ऐसे भी कोई करता है बला, कैसी तो ठंड है, तब यत खराब हो जाएगी, पर उधर, उधर से तो ना तो ना ये अपनी कुठरिया के अंदर चारपाई पर आ बैठी थी, दर्वाजा भी भेड दिया, हार कर, पर मन कहा माना फिर जाग कर देखा, तो खिड की वैसी ही खुली, और वह खिड की के सामने वैसे ही हार कर इसने अपनी खटिया दर्वाजे तक खिसकाई, और रजाई ओड कर बैठ गई, उधर भी एक कुर्सी खिसकाई गई, और कंबल सिर से लपेट जम गए साहब फिर रात सरक्ती रही, और फिर उसके बाद कुछ दिन जब छट और खिड की पर एक साथ चीके आती, तो दोनों मुस्कुरा उठते सच है न, साथ यूँ भी तो निभाया जाता है फिर एक दिन उसने इशारा किया खिड की बंद करने का जाने का, कहां समझ पाई थी ये सब कुछ ये कुछ भी ठीक से और समझने का जरिया भी तो नहीं था मन को तसल्ली दी थी कि किसी काम से कुछ दिनों के लिए शायद कहीं जाना हो पर फिर वह खिड़की कभी नहीं खुली थी इसे दिखा कर खिड़की की छड़ से जो तारे के आकार का कुछ बांध गया था वह रोज देखती थी उसे वह अंधेरे में रोशनी के बिंदू सा चमकता था और हर सांज तुलसी पर दिया बार वह लौ को उस ओर बढ़ा देती थी और बस फिर कुछ नहीं डाइरी खत्म मैं ठगी सी बैठी रह गई बहुत जुझला हट हो रही थी रोना भी आ रहा था यह भी कोई बात हुए ऐसे कैसे ना नाम ना पता ना कोई सिरा क्यों भला लगी है डाइरी मेरे हांत जीवन भर एक कचोट सी रहेगी पता नहीं कभी मिल भी पाए वो दोनों या नहीं कभी क्या बदली होंगी परिस्तितियां कहां चला गया होगा वो अचानक कब तक प्रतीक्षा की होगी उसने कहां ले गई होगी सिंदगी उन दोनों को अलग-अलग ही कहीं गुम हो गए होंगे इत्ती बड़ी दुनिया में हर रात सोने के लिए लेटते ही मेरे मन में बंद खिड़की पर चमकता सितारा और छट पर की तुलसी में जलते इकलोते दिये की लोग हलके हलके कपकपाने लग कुछ कहानिया खत्म होने के लिए बनी ही नहीं होती शायर